हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कि आप ऑनलाइन जो है पैन कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे और उसको यूज कर पाएंगे। तो बिल्कुल बहुत आसानी से आप जो है पैन कार्ड को ऑनलाइन डाउनलोड कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे पैन कार्ड जो है थ्री माध्यम से बनता है। पहली जो कंपनी है एनएसडीएल के माध्यम से बनता है, दूसरी जो है यूटीआईएसएल के माध्यम से और तीसरी जो है पैन कार्ड ई फाइलिंग के माध्यम से बनाई जाती है। तीनों माध्यम से जो है आप ऑनलाइन जो है पैन कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। जो ये फैसिलिटी मिलती है थ्री टाइम्स ही आप जो है डाउनलोड कर पाएंगे online पैन कार्ड को। और इसके लिए कंडीशन यहाँ पे ये है कि आपका जो पैन कार्ड है वो एक महीने के अंदर बना होना चाहिए या उसमें कोई करेक्शन करवाए हैं तभी जो है आप यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। Free Of Cost जो है यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आपका जो पैन कार्ड है एक महीने पहले का बना हुआ है या उसमें आप करेक्शन जो है एक महीने पहले करवाए हैं तब जो है Free Of Cost आप उसको निकाल पाएंगे, चाहे वो यूटीआई से बना हो या एनएसडीएल से बना हो या ई फाइलिंग के माध्यम से बना हो। तीनों प्रोसेस से अगर आपका एक मंथ के अंदर का बना हुआ है पैन कार्ड या करेक्शन किया हुआ है तो Free Of Cost निकालेंगे। अगर आपका एक मंथ से ज्यादा हो गया है पैन कार्ड बने हुए तो उसके लिए आपको चार्ज पे करने पड़ेंगे, आठ रुपये छब्बीस पैसे आपको पे करने पड़ेंगे, तब जो है आप डाउनलोड कर पाएंगे पैन कार्ड को। इसके लिए यहाँ पे कंडीशन भी एक रखी गई है कि आपके जो पैन है उसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाला होना चाहिए, तभी आप जो है ये फैसिलिटी का यहाँ पे लाभ ले पाएंगे, तभी आपका जो है पैन कार्ड ऑनलाइन निकल पाएगा। तो यहाँ पे आपका आधार जो पैन में जो है mobile number email ID link होना चाहिए, डला होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि अगर हमारा पैन कार्ड जो है दस साल पहले का बना हुआ है और उसमें मोबाइल नंबर ईमेल आईडी जो है लिंक नहीं है तब क्या करें। तो उसके लिए आपको न्यू जैसे आप कोई करेक्शन कराते हैं पैन कार्ड में तो उस तरह से आपको फॉर्म को फिल करना है, करेक्शन करानी है और करेक्शन में वहां पे आप टाइप कर देंगे फोटो मिसमैच या सिग्नेचर मिसमैच करके अप्लाई करना होगा करेक्शन में। और उसके बाद फिर जो प्रोसेस होता है न्यू में उसी तरह से फिर आपका नया बन के पोस्ट ऑफिस से आ जाता है। उसमें आप मोबाइल नंबर ईमेल आईडी भी लिंक करवा सकते हैं। उसके लिए आपको सौ रुपये जो है, जो अंठानवे रुपया सौ रुपये आपका चार्ज कटता है वो करें कटेंगे। तो थ्री प्रोसेस से जो है आप पैन कार्ड को ऑनलाइन निकाल सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है तो सिंपली जो है आप निकाल सकते हैं और एक महीने का जो अंतर्गत का बना है तो आप Free Of Cost निकाल पाएंगे पैन कार्ड को। अगर आपका एक मंथ से ज़्यादा हो गया है तो उसके लिए आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर आपके पैन में जो है mobile number email ID link नहीं है तो उसको आप करेक्शन के माध्यम से न्यू अप्लाई करने होंगे और उसके माध्यम से उसमें आप जो है मोबाइल नंबर ईमेल आईडी भी लिंक कर पाएंगे और उसको भी आप मंगवा सकते हैं। ये काम आप तीनों प्रोसेस में कर सकते हैं, यूटीआई में भी, एनएसडीएल एनएसडीएल में भी और ई फाइलिंग के माध्यम से भी। तो ये था दोस्तों आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमने इस वीडियो में कवर की है। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पैन के लिए यहाँ पे पैन नंबर आपको इंटर करना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे, उसके बाद कैप्चा डालना है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है यहाँ पे एक मोबाइल पे जो है आपका ओटीपी जनरेट होगा, वो ओटीपी आपको सबमिट करके सिंपली जो है आप पैन को डाउनलोड कर पाएंगे। उसी तरह से आप एनएसडीएल में भी यहाँ पे पैन नंबर डालेंगे, आधार नंबर अगर आप यहाँ पे डाला हुआ है तो आधार नंबर डालेंगे, उसके बाद आपको मंथ और ईयर डाल देना है डेट ऑफ बर्थ का, अगर जीएसटी नंबर है तो डाल सकते हैं। टर्म एंड कंडीशन जो दी गई इस पर टिक मार्क करके कैप्चा दी गई सबमिट बटन पे क्लिक करके जो है सिंपली आप जो है पैन को डाउनलोड कर पाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा जो PAN Card है बहुत पुराना बना हुआ है तो यहाँ पे हमारा डाउनलोड नहीं होगा, लाइव प्रोसेस हम नहीं दिखा सकते। अगर कोई ऐसा बंदे का होगा नया तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको लाइव प्रोसेस करके बताएंगे, मगर निकल जाएगा, कोई डाउट वरी। इसलिए यहाँ पे मेरे पास है नहीं वैसा कोई पैन, इस वजह से हम नहीं लाइव दिखा रहे हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको जरूर दिखाएंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।